हेलो दोस्तों, आप सबका APNA CLASSES में स्वागत है। आइए हम percentage का नेक्स्ट पार्ट आज हम करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 से। इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपको बताया था 1 से लेकर 10 तक के क्वेश्चन हमने आपको करा दिया था। अब हम आपको कराएंगे 11 क्वेश्चन से लेकर 20 क्वेश्चन तक के क्वेश्चन। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है, a football team wins 7 games. एक जो फुटबॉल टीम है वो कितने गेम्स विन करती है? 7। And which is 35% of the total games. और जितने भी गेम्स उन्होंने खेले हैं उसके दिखाता है कि 35% मैच जीते हैं। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि how many games were played in all. तो पूरे के पूरे कितने गेम्स खेले गए हैं वहाँ पे, यानी एक टीम है जिन्होंने 7 गेम्स जीत लिए हैं और जो जीतने का जो percentage है वो कितना है? 35%। तो पूछा जा रहा है कि टोटल जो गेम हुए हैं वो कितने हुए हैं। तो क्या करेंगे, let, let the total number, number of game is x, then 35% of x equal to कितने गेम्स के बराबर है? 7 गेम्स के बराबर है। यानी 35% जो गेम है, जो जितने भी मैच खेले गए हैं टोटल गेम्स का, वो कितना है? 35% है। यानी हम इसका निकालेंगे 35 मल्टीप्लाई एक्स अपॉन में 100 इक्वल टू 7। ये क्या लिख सकते हैं हम इसको, x equal to 7 multiply 100 upon में 35। अब ये 7 से ये कटेगा 5 टाइम्स में, 5 से ये कटेगा 20 टाइम्स में, यानी टोटल जो गेम है वो कितने हैं? 20। तो लिख सकते क्वेश्चन नंबर 12 लिखा हुआ है, Amit was given an increment of 20% on his salary of his new salary is rupees 30600। What was his salary before the increment. यानी एक व्यक्ति है, ठीक है, एक व्यक्ति है जिसकी सैलरी 20% इंक्रीमेंट हो गई, यानी बढ़ गई है, और बढ़ने के बाद जो उसकी सैलरी है वो कितनी हो जाती है हमारा 30600, यानी 20% बढ़ने के बाद सैलरी हो रही है। तो पूछ रहा है कि पहले वाली जो सैलरी है बिफोर इंक्रीमेंट, यानी बढ़ने से पहले उसकी सैलरी कितनी थी। सबसे पहले इस चीज को समझते हैं कि टोटल सैलरी जो होती है हमारी, जो मिलती है वो कितनी है, 100% है। अब 20% क्या हो गया उसमें, इंक्रीमेंट हो गया, यानी कितना हो गया हमारा 120% हो गया है सैलरी। ठीक है, तो आइए क्वेश्चन करते हैं। सबसे पहले हम लेट कर लेते हैं, let the old salary is x. Let कर लिया कि let the old salary is x, after increment लिखेंगे आफ्टर, आफ्टर इंक्रीमेंट 20% उसकी सैलरी कितनी हो जाएगी, 100 प्लस 20, यानी उसकी सैलरी हो गई 120%। अब क्या करेंगे हम, तो निकालेंगे नाउ या देन कर लेंगे। देन क्या लिखेंगे, 120% of x equal to 30600। देख लीजिए, लेट द ओल्ड सैलरी कितनी है उसकी, एक्स है। ठीक है, आफ्टर इंक्रीमेंट 20%, जब 20% उसमें इंक्रीमेंट हो रहा है तो कितनी सैलरी होगी उसकी, 100 plus 20 is equal to 120%। Then 120% of x equal to 30600, क्योंकि ये 120% जो सैलरी है उसकी बढ़ी हुई सैलरी ये है। ठीक है, हम्म, नेक्स्ट देन क्या करेंगे, 120% of x equal to 30600। अब हम इसका निकाल लेते हैं, तो 120 मल्टीप्लाई एक्स अपॉन में 100 इक्वल टू 30600। ठीक है, एक्स इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं, 30600 मल्टीप्लाई 100 अपॉन में 120, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा। इसको जब हम इससे काटेंगे तो ये कटेगा 255, यानी x की जो वैल्यू है वो हमारी आ गई क्या, 100 से इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो 0 0, यानी उसकी जो सैलरी है वो बढ़ने से पहले कितनी थी, 25,500 रुपये थी, और बढ़कर कितनी हुई थी, 30,600 हुई थी। चलिए ये आ गया आपका आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sonal attended her school on 204 days in a full year. If her attendance is 85%, find the number of days on which the school was open. यानी एक सोनल लड़की है जो कि 204 दिन स्कूल गई हुई है। कितने दिन गई है? 204 दिन उसकी अटेंडेंस है और उसकी जो अटेंडेंस है वो कितनी है? 85% है। तो क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि स्कूल जो है वो कितने दिन तक ओपन था, यानी टोटल जो स्कूल था वो कितने दिन तक ओपन था, यानी कितने दिन तक गई है वो 204, यानी 204 दिन तक गई है और उसका PERCENTAGE कितना है 85%। तो पूछ रहा है कि स्कूल कितने दिन खुला था। चलिए क्या करते हैं, हम लेट कर लेते हैं। Let x be the number of days the school was opened. हमने क्या लेट कर लिया, let x be the number of days the school was open, यानी जो हमारा स्कूल था वो एक दिन तक ओपन था। ठीक है, तो हमें क्या करना है, देन क्या हो जाएगा, हमें क्या करना है, 85% निकालना है, यानी, यानी 85% of x equal to 204। 85% of x equal to 204 निकाल लेते हैं इसका। 85 मल्टीप्लाई x अपॉन में क्या हो जाएगा हमारा 100 इक्वल टू 204। हम इसको क्या लिख सकते हैं, 204 मल्टीप्लाई 100 अपॉन में 85। देखिए 5 से कटेगा 20 टाइम्स में, 5 से कटेगा 17 टाइम्स में। अब 17 से जब इसको हम काटेंगे तो 17 वन ज़ा 70 और 17 टू ज़ा 34, यानी 12 टाइम्स में ये कट जाएगा। यानी x की जो वैल्यू है ये कितना आ गया हमारा 240 डेज। यानी जो स्कूल था वो कितने दिन तक ओपन था, 240 दिन। आगे समझ में बात कि जो स्कूल था वो कितने दिन तक ओपन था, 240 दिन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 कहता है कि A's income is 20% less than that of B, by what percent is B's income more than A's. यानी क्वेश्चन कह रहा है, क्वेश्चन को समझिए सबसे पहले कि जो ए का जो इनकम है, किसका, ए का जो इनकम है वो 20% लेस देन बी। पहले समझ लेते हैं इसको। ये हमारे ए महाराज जी हो गए हैं और ये हमारे बी महाराज जी हो गए, यानी दो व्यक्ति हैं, ठीक है। दो व्यक्ति में कह रहा है कि ए की जो सैलरी है 20% लेस देन बी, यानी बी को कितना मिल रहा है 100। अब 100 से 20% करेंगे तो कितना आ जाएगा इसका 80। ये बात समझ में आ रहा है आपको? तो इसका मतलब ये हुआ कि 100 से ये हमारा कितना कम हो गया 20%। अब क्वेश्चन पूछ रहा है कि what percent is B's income more than A, तो बी का जो सैलरी है यानी बी का जो इनकम है वो ए से कितना ज्यादा है, तो कितना ज्यादा है ये 20, किससे 80 से, 80 नीचे रखेंगे और 100% से क्या कर देंगे इसका मल्टीप्लाई कर देंगे। चलिए क्वेश्चन को हम डिटेल में करते हैं। लेट बी's इनकम बी 100, कितना 100। अब ए की सैलरी, ए का इनकम कितना हो जाएगा, लिखेंगे A's income equal to 80, 100 rupees था और इसका कितना है 80 रुपीज है, ठीक है। अब क्वेश्चन ये कह रहा है कि B's income more than A's, तो बी से यानी B income more than A, यानी ए से बी कितना अधिक है, तो लिखेंगे आफ्टर दैट या therefore, therefore B's income more than A equal to कितना ज्यादा है ये 20, और किससे पूछ रहा है यानी 80 से, 80 हमारा कहाँ आएगा नीचे, मल्टीप्लाई में क्या हो जाएगा हमारा 100%। 20 से इसको काटेंगे तो 4 टाइम्स में, 4 से इसको काटेंगे तो 25, तो आंसर कितना आ जाएगा हमारा 25%। यानी जो बी है वो ए से 25% ज्यादा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the price of petrol goes up by 10% by how much percent must a motorist reduce the consumption of petrol so that the expenditure on it remains unchanged। यानी क्वेश्चन ये कह रहा है कि पेट्रोल का दाम 10% बढ़ जाता है, पेट्रोल का दाम 10% क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। Let, let the, let the original cost of petrol is equal to 100 rupees. कितना है हमारा, 100 है। Let the original cost of petrol equal to 100, then new cost of, new cost of petrol equal to 100 plus 10%, यानी 10% क्या हो रहा है उसमें इंक्रीज हो जा रहा है। तो हम इसको क्या लिखेंगे, 110%। इसमें से उनको कितना कमी किया जाए कि उनके खर्च पर ज्यादा प्रभाव न पड़े। तो क्या करना है, इसका लिखेंगे a motorist must be, must reduce the consumption of petrol equal to percent की कमी की जाए। तो बताइए ये इससे कितना कम है, 10, और किसमें से पूछ रहा है, यानी 110, यानी 110 में से कितने परसेंट की कमी की जाए कि कितना हो जाएगा ये 100%। बात समझ में आ रहा है? इससे पहले वाले जो क्वेश्चन हमने बताया था आपको सेम एज इट वैसा ही क्वेश्चन है आपका कि ये 100 है, 100 से बढ़कर कितना हो जा रहा है 110, यानी 10% बढ़ने के बाद 110 हो जाता है। तो क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि 110 यानी उसमें से कितने की कमी की जाए, तो कितने परसेंट की कमी की जाएगी, तो उसमें कितना का अंतर है, 10 का है, और कितने से 110 में से, तो 10 अपॉन में 10 मल्टीप्लाई 100%, 0 से 0 कटेगा, यानी इसका आंसर आएगा कितना, 100 अपॉन में 11%। हम इसको क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं नाइन होल इलेवन परसेंट। यानी देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the population of a town increases by 8% annually if the present population is 554,000, what was it a year ago? यानी क्वेश्चन ये कह, क्वेश्चन ये कहता है कि यदि किसी टाउन के जनसंख्या में 8% की वृद्धि की जाती है, इंक्रीज हो जाता है, यानी 8% क्या हो जाता है उसमें इंक्रीज हो जाता है, और उसका प्रेजेंट पॉपुलेशन जो है वो कितना है, 54,000 है, यानी इंक्रीज हो चुका है। क्या हो चुका है, इंक्रीज, यानी इन 8% इंक्रीज होने के बाद उसका पॉपुलेशन कितना है, 54,000 है। ठीक है, तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक साल पहले यानी बिना जब इंक्रीज नहीं हुआ था 8% तो उससे पहले कितना था। तो कैसे करेंगे, तो देखिए सबसे पहले चीजें इसको समझिए कि सबसे पहले हमारा होता क्या है, 100% होता है, 100% में 8% का इंक्रीज हो जाता है, कितना, 8% इंक्रीज होकर कितना हो जाता है हमारा 108%। तो 108% जो इंक्रीज हुआ है वही ना ये दिया हुआ है, जो 108% इंक्रीज हुआ है वही ये दिया हुआ है कि 54,000 जो जनसंख्या है वो 108% होने के बाद है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हम क्या कर लेंगे कि इसकी जनसंख्या जो है वो लेट कर लेते हैं। आइए क्वेश्चन करते हैं। इससे पहले मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहता हूं कि यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको फर्स्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। न्यू है इस चैनल पे, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। चलिए नेक्स्ट हमारा 16 क्वेश्चन है, करते हैं। क्या कर लेंगे इसका, let, let the population a year ago was x, यानी let the population a year ago was x, यानी एक साल पहले जो था हमारा पॉपुलेशन कितना था, x था। तो प्रेजेंट पॉपुलेशन कितना हो जाएगा, present, present population is equal to 100 plus 8 is equal to 108%। Present population दे रखा है तो हम क्या करेंगे, now क्या निकालने हम, 108% of x equal to 5400, यानी 54,000। यानी देखिए let the population a year ago, यानी एक साल पहले जो पॉपुलेशन थी वो कितनी थी, एक्स थी, हमने लेट कर लिया। और प्रेजेंट जो पॉपुलेशन है वो कितना है, 8% इंक्रीज हो गया है, यानी 100 प्लस 8 is equal to 108%। Now क्या करेंगे हम, 108% किसका, एक्स का जो पॉपुलेशन था उसका निकाल कर बराबर में क्या रखेंगे हम, 54,000 को। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, 108 मल्टीप्लाई एक्स अपॉन में 100 इज इक्वल टू 54,000। हम इसको क्या लिख सकते हैं, 54,000 मल्टीप्लाई 100 अपॉन में 108। देखिए 108 ये इससे 5 टाइम्स में कटेगा, यानी 500। ये इससे कितने बार में कटेगा, 5 टाइम्स में कट जाएगा। अब 500 से हम क्या कर देंगे, इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमारा जो पॉपुलेशन है वो कितना आ गया, 50,000। देख लीजिए कि एक साल जो पहले जनसंख्या जो थी वो कितनी थी, 50,000 थी, जो बढ़कर कितनी हो गई थी, 54,000। देखो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number 17, the value of a machine depreciates every year by 20%. If the present value of the machine be one lakh sixty thousand, what was its value last year? Last year की जो वैल्यू है वो क्या था? तो सबसे पहले हम क्या कर लेंगे, let, let its value last year was x. Let its value last year was x, यानी इसकी जो वैल्यू था वो क्या था हमारा, x था। प्रेजेंट में क्या था, present value of machine is equal to, देखिए present value of machine equal to कितना है हमारा, तो 100 तो होता ही है। अब 20% का क्या हो जा रहा है उसमें, डिप्रिशिएट हो जा रहा है, यानी कमी हो जा रहा है उसमें। तो 20% यानी 20% हम क्या कर देंगे, इसमें से माइनस कर देंगे, तो कितना आएगा हमारा 80%। कितना आ गया हमारा 80%। तो हम क्या करेंगे next, now क्या निकाल लें, 80% of x equal to one lakh sixty thousand. यही दिया हुआ है ना कि जो घटके हो रहा है, यानी जो घटने के बाद हो रहा है 80%, वो दिखा रहा है कि प्रेजेंट टाइम में है। प्रेजेंट टाइम में कितनी है, 1,60,000 है। तो हम क्या करेंगे, 80% ऑफ एक्स इक्वल टू one sixty, one lakh sixty thousand निकाल लेते हैं इसका। 80 मल्टीप्लाई एक्स अपॉन में क्या हो जाएगा हमारा 100 इक्वल टू 1,60,000। हम इसको क्या लिख सकते हैं, 16000 मल्टीप्लाई 100 अपॉन में 80, एक जीरो से एक जीरो कटेगा, 8 से इसको काट दे, 2000 आएगा। अब x की जो वैल्यू है वो कितना आ गया हमारा 2000, और दो जीरो इसमें यानी 100 से इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे। तो पिछले साल उसका जो वैल्यू था किस चीज़ का, मशीन का, वो कितना था, 20 लाख था, सॉरी 2 लाख था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 18, लिखा हुआ है an alloy contain 40% of copper, 32% of nickel and rest zinc, find the mass of zinc in 1 KG of the alloy. यानी एक एलॉय दिया हुआ है, ठीक है, एक एलॉय मान लीजिए दिया हुआ है, इसके अंदर कॉपर है और क्या है, निकल है और जिंक है, ठीक है, तीन चीज दिया हुआ है एलॉय में, तीन चीज दिया हुआ है। और कॉपर का जो PERCENTAGE है वो कितना हमारा 40% है, निकल कितना है 32% है, और रेस्ट क्या है हमारा जिंक है। तो टोटल हमारा कितना होता है, 100% होता है। अब 100% में से क्या करेंगे, इन दोनों को प्लस करके माइनस कर देंगे तो क्या निकल जाएगा, जिंक का निकल जाएगा, ठीक है। अब दू-, दूसरा चीज ये है कि टोटल जो एलॉय है वो कितना है, 1 केजी है। तो 1 केजी को हम क्या लिख सकते हैं, ग्राम में भी तो लिख सकते हैं, यानी 1 केजी कितने ग्राम के बराबर होता है, 1000 ग्राम के बराबर होता है। अब 1000 ग्राम में से हम निकाल, हमें निकालना है कि कॉपर, निकल और जिंक कितना कितना है। तो चलिए क्वेश्चन को करते हैं। देखिए लिखेंगे mass of alloy equal to 1 KG और 1000 ग्राम। अब क्या लिखेंगे, Percentage of copper is equal to 40%, percentage of nickel is equal to 32%। अब किसका percentage निकालना है? Percentage of zinc, percentage of zinc तो क्या होगा हमारा? 100 माइनस 40 प्लस 32%। देखिए इसको प्लस करेंगे तो कितना आएगा? 72% आएगा, और 72 को हम 100 में से माइनस करेंगे तो कितना आएगा? 28%। यानी जो एलॉय है उसके एक केजी में कितना जिंक है? 28%। चलिए हम निकालते हैं इसका नेक्स्ट। नाउ लिखेंगे 28% ऑफ 1000 ग्राम। एलॉय जो है वो कितना है? 1 केजी है, यानी 1 केजी को हम 1000 ग्राम भी लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट 28 मल्टीप्लाई 1000 अपॉन में क्या लिखेंगे हम? 100। दो जीरो से दो जीरो कटेगा, इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा? 280 ग्राम, जो कि हमारा आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, the salary of an officer is increased by 25%, by what percent should the new salary be decreased to restore the original salary? देखिए क्वेश्चन ये है कि एक ऑफिसर महाराज जी हैं, उनके 25% सैलरी बढ़ जाती है। क्या होती है? 25% सैलरी बढ़ जाती है। लिखा हुआ है, ठीक है, कि 25% जो है वो सैलरी बढ़ जाती है। तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि उन ऑफिसर को, यानी जो ऑफिसर है उसको कितने परसेंट की जो बढ़ी हुई सैलरी है, न्यू सैलरी जो है, उसमें कितने परसेंट डिक्रीज किया जाए, कितने परसेंट डिक्रीज किया जाए ताकि उसके ओरिजिनल सैलरी के बराबर हो जाए। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन को समझते हैं कि टोटल जो सैलरी होती है वो कितनी होती है हमारी? 100 है, ठीक है, 100% है। अब 100% में 25% इंक्रीज हो जा रहा है, यानी इंक्रीज होकर कितना हो जाता है? 125%। अब क्वेश्चन यही कह रहा है कि ये बढ़ी हुई जो सैलरी है वो इससे कितने परसेंट की कमी की जाए। तो सबसे पहले हम देखेंगे कितना कम है ये, 25, और किसमें से 125, मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा हमारा 100%। चलिए क्वेश्चन को करते हैं, आइए।
लिखेंगे let the original salary rupees कितना है हमारा, 100 rupees. Next after increment 25% कितना हो जाएगा उसका, 100 plus 25 is equal to 125 rupees. ठीक है, यानी 100 रुपीज था, 25% का उसमें इंक्रीमेंट हो गया तो उसकी सैलरी कि-, कितनी हो गई, 125 हो गई। The new salary must be reduced equal to कितने परसेंट, कितने का अंतर है इसमें, 25 का डिफरेंसेस है, और किसमें से पूछ रहा है तो 125 से, तो 125 नीचे रहेगा और मल्टीप्लाई में क्या हो जाएगा हमारा 100%। अब इसको काट दें, ये 5 टाइम्स में कटेगा और 5 से इसको काटेंगे तो 20 टाइम्स में, यानी उसको अपनी जो बढ़ी हुई जो सैलरी है उसको 20% की क्या करना पड़ेगा, डिक्रीज करना पड़ेगा, तब जाके उसके ओरिजिनल सैलरी के बराबर आएगा। ये था आपका क्वेश्चन। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि जैसे ही मैं वीडियो बनाऊं आपको फर्स्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you for watching my video.